कि नोटिस अभी तो हमारे पास में आया नहीं है जो न्यूज की रूपोर्ट आ रही है कि एंडी टीवी की अभी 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 अपने नेट पे देखिए उसके इसाब से उन्होंने हमें नोटिस इस्यू किया कि डॉकुमेंटी कि जो बनी है गेंग रेप के ऊपर जो की बेन लगा है कोट ने जिसके ऊपर रिष्टेंड ओडर किया हुआ है आज से नहीं कडीव अप्ते पर पहले से कि उसके कंटेंट के ऊपर कहा गया है कि इन्होंने उसमें जो इस्टेटमेंट दिया है वो गलत है प्रोफिस्वल मिसकंड़क्ट है शो को जो नहीं मांग रहा है हमने कोई भी मिसकंड़क्ट को नहीं किया हमारा प्रोफिस्वल मिसकंड़क्ट कोड से रिलेटेड होता है हमारे client से related से है हमारे law से related है ना कह हमने quote को गाली दी है औना ही quote के अपमाना की है लेकिन हाँ जो लोग कहते हैं कि ये documentary में Mr. Sharma का statement है निस्चित रूप से उन्होंने इस documentary को देखा है उन्होंने इस डॉक्मेंटी को डाउनलोड किया है खुद देखा है, लोगों को दिखाया है, लोगों को बताया है वो ये फूल गए कि कोट के ओर्डर के बाद ये तीनोही एक्शन, कंटेम औप कोट और क्रिमिनल आफेंस में आते हैं या कोट ने मना कर दिया, पूरा बेन लगा दिया, किसी डॉक्मेंटी फिल्म के उपर तो उस फिल्म को यूट्यूब से देखना, उस फिल्म को डाउनलोड करना और उस फिल्म के कंटेंट के बारे में लोगों को कहना और बहस करना अपने आप में content of court है, court की अब मानना है और इसके लिए वो सभी व्यक्ति मेदार है जिन्होंने ये किया है, चाहे वो NDTV हो, GTV हो, Focus TV हो या Bar Council की Chairman हो और जब ये document इंडिया में release नहीं हुई है जब इंडिया में release करने के लिए permission ही नहीं है ये court के माना किया हुआ है तो आज इसके content को कैसे दिखा जा रहा है कैसे दिखाया जा रहा है कैसे उसके उपर बोला जा रहा है हम इसके उपर action लेने जा रहे हैं